So hey guys, welcome back to the channel once again. स्वागत है आप सभी लोग का फिर से मेरे एक नए व्लॉग में। तो कैसे आप लोग, होप करते हैं आप सभी लोग ठीक होंगे। तो आज की वीडियो भाई बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज तुम्हारा भाई एक प्रोडक्ट रिव्यू करने वाला है और सबसे पहले उसको अनबॉक्सिंग करने वाला है। तो आज के वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं भाई मिनी वीडियो लाइट की। इसका मॉडल नेम है V L forty nine R G B. ये भाई एक मिनी वीडियो LED लाइट है। तो सबसे पहले इसको अनबॉक्सिंग करते हैं भाई हमारी V L forty nine R G B. इस पर हमें मिली भाई एक छोटी सी लाइट पोर्टेबल, और इसमें मिली है भाई एक सी टाइप केबल, और जैसे कि हर प्रोडक्ट में रहता है एक बुक आपको मिली जाती है। इसको ऑन करने का एक सिंपल तरीका है, यहाँ पर एक बटन है, इसको ऑन करेंगे तो सीधे लाइट जल जाएगी। आपको स्क्रीन में 2500 केल्विन का होगा और उसके बगल में आपको दिख रहा है 51% है। जो इस पे लाइट है 2500 केल्विन से 9000 केल्विन तक इसकी लाइट अप एंड डाउन कर सकते हैं। ढाई हज़ार केल्विन से लेकर 9000 केल्विन तक लाइट ये जल सकती है। और इसी के बगल में आपको दिख रहा होगा भाई एक 51% का साइन, और अभी ये जो है भाई पचास परसेंट अभी लाइट दे रहा है। तो अभी इसको सौ परसेंटेज करेंगे तो ये भाई और भी तेज़ लाइट देगा। इसकी लाइट और भी ज़्यादा बढ़ गई है, काफ़ी तेज़ लाइट है यार इसकी। अभी देखो हम इसको कम भी करेंगे तो ये देखो लो हो गई है ये काफ़ी। इसको बढ़ाएंगे तो यहाँ पर कुछ दिए गए हैं के लिए और एक डाउन के लिए। और ये जो बटन है भाई तीसरा वाला, इसको प्रेस करके देखते हैं। इसको थोड़ी देर तक प्रेस करना पड़ता है। इससे भाई देखो आपको दिख रही होगी भाई सामने रेड लाइट पे दो मोड है। एक तो लाइट की जो भाई रेंज है उसको बढ़ाने के लिए ये अभी फिफ्टी परसेंटेज पे, अगर इसको सौ परसेंटेज में कर देंगे, आपको ये करके बताता हूँ। अभी ये आ गई फोर्टी नाइन परसेंटेज पे। तो इसको जैसे आप करेंगे तो इसकी लाइट और भी तेज़ बढ़ जाएगी। देखो अभी थोड़ी बढ़ गई है इसकी लाइट, हंड्रेड परसेंट में जो है ये इतनी ज़्यादा जलेगी। अभी इसको कम कर देते हैं, इतनी ज़्यादा हमें इसकी ज़रूरत है नहीं। अभी जो है हम नेक्स्ट वाले मोड पे आ जाते हैं। तो इस पर क्या है, अभी इस पर देखते हैं, ये अभी थ्री पर है। I think ये वन से लेकर थ्री हंड्रेड फिफ्टी तक ये लाइट की रेंज है। जैसे हम इसको आगे की ओर ले जा रहे हैं, वन से लेकर आगे की ओर, इसमें जो है लाइट चेंज हो रही है। अभी लाइट कलर ये हो गया कुछ है, तो ये देखो अब ग्रीन हो गई है, ब्लू हो रही है धीरे धीरे, अब पिंक होने जा रही है, अभी हल्की येलो हो गई है। तो अभी इसका एक शानदार स्पेसिफिकेशन बचा हुआ है, उसको दिखाता हूँ मैं आपको। इसको दूसरे वाले मोड पर कर दिया अभी हमने। तो इसको अगर हम थोड़ी देर और प्रेस करेंगे तो मतलब टोटल थर्टीन लाइट है। अभी देखो ये सीन जीरो सिक्स टीवी वाले मोड पर है, इसमें हल्की सी अप एंड डाउन हो रही है लाइट। इसको बदलते हैं, अब देखो तो ये है फायर वर्क्स करके। तो इसमें जितनी भी इस पर लाइट है वो वन बाय वन करके जल रही है। दूसरा मोड करते हैं, ये इमरजेंसी लाइट है, देखो ये कैसे जल रही है। दूसरी चेंज करके देखते हैं, एक ही ऐसे जल रही है, अब दूसरी ट्राई करके देखते हैं। एक कॉप कार वाली आ गई, ब्लू फ्लैश। इस पर ओनली ब्लू फ्लैश वाली लाइट चलेगी, ब्लू कलर की जो ब्लिंक कर रही है। और ये आ गई ग्रीन फ्लैश, ये ग्रीन करके ब्लिंक करेगी वन बाई वन करके। आ गई रेड वाली जो है, इसको करते थे आर जी बी स्टोर पर। और एक ये वाली लाइट है, धीरे धीरे इस पर भी चेंज होते रहता है देखो। और ऐसी एक और इस पर मोड है एच एस आई स्लो करके, तो इस पर धीरे धीरे होगा, धीरे धीरे चेंज करेगी अपनी लाइट को। तो ये आ गई भाई पार्टी वाली लाइट। तो ये है भाई पार्टी लाइट, देखो ये वन बाई वन करके फटाफट से चेंज हो रही है। इसको हम अपने फेस पे ट्राई करके देखते हैं, तो काफ़ी सिनेमैटिक लुक भी आ रहा है यार इस पर। अभी इसकी लाइट को चेंज कर देते हैं हम। ये अभी है भाई 2500 केल्विन पर, रेंज को अभी बढ़ा देते हैं, तो इसको 2500 केल्विन से अप कर देते हैं। अभी हमने इसको कर दिया है हंड्रेड पे, अभी ये फाइव थाउजेंड पर है, अब ये पहुंच गई भाई नाइन थाउजेंड पर। तो भाई काफ़ी ज़्यादा लग रही है मुझे ये लाइट। और भाई सबसे खास बात तो हमें इस लाइट की तब लगेगी जब हम इसको नाइट पर चेक करेंगे कि ये लाइट जो है नाइट पर कैसे काम करती है, क्योंकि अभी तक मैंने जो है इस लाइट को नाइट पर ट्राई नहीं किया है। नाइट पे ये लाइट भी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी और काफ़ी ज़्यादा इसकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी इस लाइट की। इसका जो बैटरी बैकअप है फुल लाइट पर ये चलता है भाई टू आवर्स। अगर हम इसकी लाइट को हंड्रेड परसेंट पर रखें तो ये भाई मैक्सिमम टू आवर्स चल सकता है। प्रोडक्ट में दिए गए स्पेसिफिकेशन के हिसाब से भाई अगर इसको हम लो लाइट पर चला रहे हैं, मतलब 2500 केल्विन पर अगर इसको हल्की लाइट पर चला रहे हैं तो भाई ये 10 आवर्स का बैटरी बैकअप देगी। तो अभी तक तो भाई ये स्पेसिफिकेशन प्रोडक्ट पर लिखे हुए हैं और अभी इनका जो रिव्यू है भाई मेरे आने वाली ट्रिप पे पता चलेगा, आने वाली कैंपिंग में पता चलेगा ये लाइट है कितनी ज़्यादा चलती है, इसका बैटरी बैकअप क्या है, तभी इसका रियल इस लाइट की क्वालिटी का पता चलेगा। और ये भाई एक चाइनीज़ प्रोडक्ट है जो भाई मैंने अभी अमेज़ोन से परचेज किया हुआ है। इसको एडजस्ट करने का भाई एक सिंपल सा तरीका है। तो इसके अंदर भाई एक स्टड वाला होल है जो इसके अंदर भाई स्टड आएगा और इसको लॉक करने के लिए ये है भाई, इस पर आप देख रहे होगे एक छोटा सा होल जो किसी भी ट्राइपॉड में आसानी से फिट हो सकता है। एक ये मेरा मिनी ट्राइपॉड है, इस पर एक छोटा सा स्टड है, जो ये स्टड है इसके साथ अटैच होगा। अभी दिखाते हैं आपको, इस ढंग से इसको घुमाना पड़ेगा। तो ये, ये अभी अटैच हो चुका है अपने मिनी ट्राइपॉड के साथ। इसकी लाइट ऑन करके देखते हैं सबसे पहले। ये अपनी लाइट हो गई है भाई मिनी ट्राइपॉड के साथ अटैच, तो इसको कहीं पे भी ऐसे इजीली रख सकते हैं। एक तरीका तो ये है भाई हम इसको किसी ट्राइपॉड के साथ एडजस्ट कर दें।
तो अभी मैंने इस लाइट को इस ट्राइपॉड के साथ एडजस्ट करके दिखाया है कि ये जो लाइट है इस ट्राइपॉड के साथ कैसे एडजस्ट होती है। तो अभी हम दिखाने वाले हैं इस लाइट को जो है अपने गोप्रो के साथ कैसे एडजस्ट करेंगे। तो आप मेरे गोप्रो के ऊपर देख रहे होंगे एक छोटा सा माउंट लगा है, तो उसके ऊपर ये जो लाइट है ये स्क्वायर शेप में बना हुआ है और जो गोप्रो के ऊपर माउंट है वो भी स्क्वायर शेप में है अंदर से। तो इसको जो है इस ढंग से अंदर को फिट करेंगे और ये भाई इजीली चले जाएगा। और इसको टाइट करने के लिए एक राउंड बटन दिया गया है, तो इसको ऐसे घुमा के तो ये टाइट हो जाएगा। तो अभी जो अपनी लाइट है वो गोप्रो के साथ कनेक्ट हो चुकी है, एडजस्ट हो चुकी है पूरी परफेक्टली। अभी जला सकते हैं हम अपनी लाइट।
तो इस ढंग से ये है भाई हमारा कुछ सेटअप। ये जो माउंट है ये गोप्रो का, ये भी स्क्वायर शेप में है, इसकी भी शेप देख सकते हो आप। तो ये जो है भाई कुछ इस ढंग से इसमें एडजस्ट होगा। तो इसको कोई घुमाने की ज़रूरत नहीं है, खाली इसको अंदर से ऐसे फिट कर दो और ये इजीली टाइट हो जाएगा। इसमें कोई बटन वगैरह कुछ घुमाने के लिए नहीं है जिससे टाइट होगा। इजीली इसको ऐसे फिट कर दो, सीधे अंदर की ओर डाल दो, इस ढंग से इसको, इस ढंग से इसको अंदर की ओर डाल दो, प्रेस कर दो और ये इजीली टाइट हो जाएगा। और एक साइड इसकी यहाँ पर भी है, इसको हम इस साइड भी डाल सकते हैं, इस साइड डाल के इस साइड भी इसका यूज कर सकते हैं।
ये जो लाइट है लाइट की जो प्राइस की बात करें तो भाई ये जो लाइट है भाई मुझे मिली है अमेज़न से लगभग 2000 के अराउंड। तो इसका एक लास्ट ट्राई ये ले लेते हैं कि, कि ये रात में कैसा परफॉर्मेंस करती है। सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा अपने छत पर। ये लाइट है विद गोप्रो कैसा परफॉर्मेंस करती है। तो भाई अभी मैं आ चुका हूँ अपने छत पर। अभी जो मैंने अपनी लाइट है उसको 9000 केल्विन पर सेट कर दिया है। अभी मेरी आंखों में जो है ये लाइट बहुत ज़्यादा चुभ रही है। ये जो लाइट है नाइट में कैसा परफॉर्मेंस कर रही है वो तो एडिटिंग के टाइम पर पता चलेगा कि ये जो लाइट गोप्रो के साथ जब ये लाइट अटैच हो रही है तो उस टाइम कैसा परफॉर्मेंस रह रहा है इस लाइट का, तो हमें एडिटिंग के टाइम पे पता चलेगा। मुझे तो आसपास के 3 से 4 मीटर के एरिया पे मतलब साफ-साफ दिखाई दे रहा है। अभी हम जा रहे हैं भाई एक सिनेमैटिक शॉट। क्या 2000 रुपये में इससे भी अच्छी लाइट आ सकती है? तो भाई कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि 2000 में इससे इससे अच्छी लाइट आ सकती है, 2000 रुपये इस प्रोडक्ट के लिए इनफ है। सो गाइज अभी हमने इस लाइट को नाइट पे भी यूज करके देख लिया कि नाइट में ये जो लाइट है ये कैसा परफॉर्मेंस देती है और काफ़ी अच्छे रिजल्ट इसके निकल के आ रहे हैं। अभी मेरे आने वाले ट्रिपों में पता चलेगा कि ये जो लाइट है और भी कितना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे पाती है। क्या 2000 रुपये में इससे भी अच्छी लाइट मिल सकती है, और ये भी कमेंट करके आप बता सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। मिलते हैं बढ़िया ऐसी नई वीडियो के साथ। अभी के लिए बाय एंड टेक केयर। जय भारत, जय उत्तराखंड।